Terms used to describe vessels. Vessels क्या होता है? मेनली हमारे सर्कुलेटरी सिस्टम में हमारे पास हार्ट होता है जिसके अंदर से ब्लड बॉडी को मिलता है और बॉडी से ब्लड हार्ट को मिलता है। अब हार्ट तो जस्ट पंपिंग ऑर्गन है जिसने ब्लड को पंप करना है। आगे जो vessels होती हैं यही जो होती हैं बॉडी तक ब्लड को पहुंचाती हैं और बॉडी से हार्ट तक पहुंचा रही होती हैं। अब vessels की ना काफ़ी टाइप्स होती हैं, मेनली तो हमने थ्री पढ़ी होती हैं, Arteries, veins and capillaries. इनके अलावा भी सर्कुलेशन में हेल्प करने के लिए कुछ vessels या कुछ स्ट्रक्चर्स होते हैं। वन बाय वन इस video के अंदर हम डिस्कस करेंगे उन सब टर्म्स को जो कि डिस्क्राइब की जाती हैं vessels के लिए। नंबर वन हमारे पास आ जाता है Arteries, सेकंड है veins. Arteries और veins एक दूसरे के बिल्कुल ऑपोजिट होती हैं। Arteries कैरी कर रही होती है oxygenated blood away from heart, यानी कि हार्ट से ऑक्सीजनेटेड ब्लड को लेके जा रही होती है बॉडी तक। जबकि veins जो होती हैं वो कैरी कर रही होती है डीऑक्सीजनेटेड ब्लड, यानी कि लेस ऑक्सीजनेटेड ब्लड जो कि बॉडी के अंदर होता है। जब हार्ट से Arteries के थ्रू बॉडी के अंदर ब्लड आ जाता है और ब्लड उस स्ट्रक्चर, जिस स्ट्रक्चर को या जिस ऑर्गन को वो ब्लड मिल रहा होता है वो उसको यूज़ करने के बाद जब उसके अंदर से ऑक्सीजन लेस हो जाती है तो उस ब्लड को दोबारा से हार्ट तक जाना होता है ताकि वो दोबारा से ऑक्सीजनेटेड ब्लड हो और वो दोबारा से Arteries के थ्रू आए। तो पहले जो लेस ऑक्सीजनेटेड था यानी कि डीऑक्सीजनेटेड ब्लड था वो कौन कैरी कर रहा होता है? Veins कैरी कर रही होती है टूवर्ड्स हार्ट, हार्ट की तरफ। अब इन दोनों के अंदर ही एक एक्सेप्शन है, वो एक्सेप्शन होती है पल्मोनरी और अम्बिलिकल Arteries की, पल्मोनरी एंड अम्बिलिकल veins की। ये अब आपको मैं ये पूरा सर्कुलेशन के थ्रू एक्सप्लेन। सपोज ये हमारे पास हार्ट है और ये हमारे पास लंग्स है। सर्कुलेशन तो इन्हीं दो स्ट्रक्चर्स की वजह से होती है, इन दो ऑर्गन्स हार्ट और लंग्स। अब जो vessels होती हैं या तो वो हार्ट से निकल रही होती हैं या वो हार्ट की तरफ एंटर हो रही होती है। अब जब भी वेसल हार्ट को लीव करेगी वो हमारे पास होगी आर्टरी, और जब भी वेसल हार्ट के अंदर एंटर होगी तो वो होगी वेन। ये आपने याद रख लेना है, आर्टरी और वेन का। हार्ट को लीव करने वाली वेसल आर्टरी, हार्ट की तरफ आने वाली वेन। ये कॉन्सेप्ट तो क्लियर हो गया आपका। अब हमने बात की थी एक एक्सेप्शन की, पल्मोनरी और अम्बिलिकल। पहले हम बात करते हैं पल्मोनरी की, कि पल्मोनरी वैसे तो हमने कहा था कि Arteries क्या कर रही हैं, ऑक्सीजनेटेड ब्लड, रेड वाला हम यहाँ पे शो करें ऑक्सीजनेटेड ब्लड, वो कैरी करके बॉडी की तरफ जा रही है। Veins जो है वो डीऑक्सीजनेटेड, इनकी ब्लू ब्लड ब्लड जो है वो हार्ट की तरफ लेके आ रही है। नॉर्मली तो यही हो रहा है। लेकिन जो पल्मोनरी कौन सी होती है, पल्मोनरी आर्टरी कौन सी ऐसी आर्टरी जो डीऑक्सीजनेटेड ब्लड कैरी कर रही है।
अब जो वेन हमारे पास लेस ऑक्सीजनेटेड ब्लड हार्ट की तरफ लेके आ रही होती है ना, अब हार्ट ने उस ब्लड को ऑक्सीजनेटेड करना है ना, तो वो उसको ऑक्सीजन कहाँ होती है, हम ब्रीदिंग किसके थ्रू करते हैं, लंग्स के थ्रू। तो ऑक्सीजन कहाँ पे प्रेजेंट है, हमारे लंग्स के अंदर हमारी ऑक्सीजन प्रेजेंट है। अब हार्ट और लंग्स कनेक्टेड हुए हुए होते हैं vessels के थ्रू। अब ये ब्लड जो लेस ऑक्सीजनेटेड हार्ट की तरफ आया, हार्ट ने क्या करना है, इसको लंग्स की तरफ भेजना है। अब ये ये वाली जो हार्ट से अवे गई थी ना, गई किसके पास थी, लंग्स के पास, और ये हार्ट से बाहर निकली थी। हमने कहा था हार्ट से बाहर जाने वाली चीज़ वेसल को हम क्या कहेंगे, आर्टरी। लेकिन इसके अंदर ब्लड तो लेस ऑक्सीजनेटेड ब्लड है, तो यही एक्सेप्शन है कि इनको ही हम कहते हैं पल्मोनरी Arteries. अब यही हमारे पास एक्सेप्शन होती है कि pulmonary artery less oxygenated blood carry कर रही होती है, क्योंकि वो लंग्स के पास लेके जाती है ताकि लंग उसको क्या करते हैं, ऑक्सीजनेटेड करते हैं। अब आ जाती है पल्मोनरी वेन। अब ये ब्लड हार्ट की तरफ, हार्ट के अंदर आके फिर हमारी बॉडी में जाता है, तो यही ब्लड जब आएगा, लेकिन ये क्या होता है, ऑक्सीजनेटेड ब्लड होता है। लेकिन जब हमने कहा कि कोई भी चीज़ हार्ट के अंदर एंटर करी है तो वो वेन होगी, तो हम ऑब्वियसली इसको वेन ही कहेंगे, that is pulmonary vein. लेकिन इसके अंदर ब्लड क्या है, ऑक्सीजनेटेड। तो यही वो एक्सेप्शन थी कि पल्मोनरी आर्टरी और पल्मोनरी वेन जो होती है ना, ये ऑपोजिट ब्लड कैरी कर रही होती है, यानी कि वैसे तो veins डीऑक्सीजनेटेड ब्लड कैरी करती है और Arteries ऑक्सीजनेटेड ब्लड, लेकिन पल्मोनरी के पल्मोनरी केस में वेन जो होती है वो ऑक्सीजनेटेड और जो आर्टरी होती है वो डीऑक्सीजनेटेड। अब मैंने इसकी बेसिस भी आपको बता दी कि किस वजह से हम इनको जो है वो वेन और आर्टरी कह रहे थे, क्योंकि हमने एक क्राइटेरिया सेट कर लिया है कि जब भी कोई वेसल हार्ट को लीव करेगी that is called artery, और जब भी कोई वेसल हार्ट के अंदर एंटर होगी that is called vein. So I hope. अब अम्बिलिकल का केस क्या होता है, ये ना कब वर्क कर रही होती है, फीटस के अंदर, यानी कि बेबी के बर्थ से पहले। तब जो लंग्स होते हैं ना वो नॉन फंक्शनिंग होते हैं। लंग्स क्या होते हैं, नॉन फंक्शनिंग। लंग्स जो होते हैं ना वो इस काबिल नहीं होते कि हम जो है ना, जब देखें, अब आपने देख लिया ना कि हार्ट की तरफ हार्ट से लंग्स में ब्लड जाता है, तो जब लंग्स काम नहीं करेंगे, हमने ऑक्सीजनेशन, लंग्स ने कह देना भाई हमने ऑक्सीजनेशन नहीं करनी इस ब्लड की, तो अब बच्चे को जो है, फीटस को जो है, उसको भी तो ऑक्सीजनेटेड ब्लड चाहिए ना। फिर वो क्या करता है, मदर के से ऑक्सीजनेटेड ब्लड लेता है थ्रू अम्बिलिकल vessels. अब इसी तरह उनमें भी ये एक्सेप्शन आ जाती है कि जो क्योंकि वो भी अवे कर रही होती है ना, तो इसलिए अम्बिलिकल वेन जो होती है वो कर रही होती है ऑक्सीजनेटेड डीऑक्सी ऑक्सीजनेटेड ब्लड, और अम्बिलिकल आर्टरी कैरी कर रही होती है डीऑक्सीजनेटेड ब्लड। यही एक्सेप्शन होती है अम्बिलिकल के केस में भी। Arteries जो होती हैं वो रिजेंबल करती हैं ट्रीज़ को, और veins जो होती हैं वो रिजेंबल करती हैं रिवर्स को। अब इसका क्या मतलब है के साथ, और जो हमारे पास veins होती हैं वो रिवर के साथ। अब इसका क्या मतलब है, जो हमारे पास Arteries होती हैं ना, एक आर्टरी जब आती है ना ब्लड से, वो फर्दर अपने में से ना बहुत सी ब्रांचेस देती है, जैसे कि ट्री के ट्रंक में से ब्रांचेस निकलती है, इसलिए हम क्या देते हैं, Arteries रिजेंबल करती है ट्री से। लेकिन जो रिवर्स की एग्जांपल इधर veins के लिए इस तरह दी गई है क्योंकि जो veins होती है ना उनका नेचुरली पाथ बना होगा, उसके अंदर से जैसे ना ये ट्रेबिटरीज निकल रही होती हैं, उनके ट्रंक में से जो है वो ब्रांचेस नहीं निकलती, उनका रास्ता ही अल्लाह पाक ने बनाया होता है। जैसे कि एक रिवर होता है ना, तो एक रिवर के अंदर से किस तरह रास्ते निकल रहे होते हैं, ट्रेबिटरीज निकल रही होती हैं, इसी तरह veins का भी यही केस होता है कि उनका नेचुरल एक पाथवे होता है ट्रेबिटरीज की तरह, जैसे रिवर की, तो इसलिए उनको एग्जाम उसको रिजेंबल कर दिया रिवर्स के साथ। और Arteries अपनी ट्रंक में से ब्रांचेस दे रही होती है तो उसको कह दिया जी वो ट्री के साथ resemble. Veins have valves to allow unidirectional flow of blood. Valves क्या होता है? बेसिकली वेल्व्स जो होती है ना हमारे बॉडी के अंदर, वेल्व्स का फंक्शन होता है कि वो बैक फ्लो ऑफ ब्लड को प्रिवेंट कर रहा हो। हमारे पास एक बॉडी है, यहाँ पे पड़ा होता है हमारे पास हार्ट, ओके। अब veins क्या, Arteries का काम क्या होता है कि वो तो यहाँ से ब्लड ला के जी नीचे दे देना, लेकिन veins ने क्या करना होता है, बॉडी से ब्लड लेके जाना होता है। अब नीचे क्या होती है, अर्थ। अर्थ पे कौन सी फोर्स होती है, ग्रेविटी की। तो ग्रेविटी अट्रैक्ट कर रही होती है ना बॉडी को, तो अब इसने तो नीचे ही आना है, इसको तो कोई मसला नहीं है, लेकिन इसने ऊपर जाना है। तो जब इसने ऊपर जाना है तो इसको मे बी प्रॉब्लम आ सकती है नीचे से कि इसको कोई चीज़ नीचे ना खींच ले, ब्लड नीचे ना गिर जाए। तो इस तरह veins के अंदर ना ये लगे हुए होते हैं वेल्व्स। अब इन वेल्व्स का काम क्या होता है कि ये बैक फ्लो को प्रिवेंट करते होते हैं, ब्लैक फ्लो को प्रिवेंट करते हैं। ये जैसे ब्लड देखिए फॉर एग्जांपल ये ये वेन ऊपर जा रही है ना, इधर भी वेल्व लगा होगा, इधर भी वेल्व लगा होगा, इधर भी। जैसे ब्लड एंटर करता है ये वेल्व खुले होते हैं, ब्लड आया ये बंद हो गया, अब आगे वाला खुला है तो इसने आगे जाना है और फौरी ये बंद हो जाएगा। इस तरह बैक फ्लो नहीं होता। वेल्व्स का काम हमारी बॉडी में यही होता है कि बैक फ्लो को प्रिवेंट करना। तो veins को तो फिर इस तरह वेल्व्स की ज़रूरत होगी ना, क्योंकि उसने तो अगेंस्ट ग्रेविटी वर्क करना है, लेकिन Arteries ने तो आना है। तो इस वजह से Arteries के अंदर वेल्व्स नहीं होते, लेकिन वेन के अंदर वेल्व्स होते हैं। और क्यों होते हैं? Next are vena comitantes. Capillaries, arteries और veins, ये तो हम पहले भी पढ़ चुके होते हैं, मतलब काफ़ी दफ़ा हमें बताते हैं क्या होता है, लेकिन मे बी ये न्यू टर्म हो सकती है आपके लिए, Vena comitantes. Vena comitantes क्या होता है? Are two veins on one on each side of medium sized artery of a limb join to each other across the artery. क्या कह रहा है कि दो veins होंगी, एक मीडियम साइज आर्टरी लिम्ब की, हमारी जो लिम्स होती हैं उसके अंदर जो Arteries होती हैं, अगर उनमें जो कोई मीडियम साइज्ड आर्टरी होगी उसकी दोनों साइड पे एक एक वेन होगी और वो एक दूसरे को ज्वाइन करी होंगी across the artery, that is called vena comitans.
फॉर एग्जाम्पल ये हमारे पास एक मीडियम साइज्ड आर्टरी है, vein on each side of medium sized artery join to each other, एक दूसरे को ज्वाइन करिए क्रॉस आर्टरी। अगर थ्री डी स्ट्रक्चर में देखें तो आगे पीछे एक दूसरे को जैसे भी ज्वाइन कर रही होंगी एक मीडियम साइज्ड आर्टरी के ऊपर, तो इसको हम कहते हैं it is called vena comitantes. Is it clear? अब नेक्स्ट आ जाता है हमारे पास capillaries. Capillaries क्या होता है? Capillaries are network of microscopic vessel, यानी कि छोटी छोटी vessels जो कि कनेक्ट करती हैं आर्टरियोल्स को वेन्यूल्स के साथ। आर्टरियोल्स क्या होता है और वेन्यूल्स क्या होता है? स्मॉलर ब्रांचेस ऑफ Arteries और स्मॉलर डिवीजन्स ऑफ वेन्यूल्स। अब Arteries हमें पता है क्या करती हैं, ब्रांचेस देती हैं, तो जैसे जैसे वो डिवाइड होती जाती हैं तो उसकी जो स्मॉलर ब्रांचेस होती हैं that is called arterioles. उसी तरह veins जब अपनी ट्रिब्यूटरीज में डिवाइड हो रही होती है तो उसी तरह जो स्मॉलर डिवीजन होती है that is called venules. Okay, so वो कह रहे हैं आर्टरियोल्स को वेन्यूल्स के साथ जोड़ने वाली छोटी छोटी vessels और वो पूरा नेटवर्क जो होता है ना that is called capillaries. For example ये अगर हमारे पास वेन्यूल्स आ रहे हैं और ये हमारे पास आर्टरियोल्स की छोटी छोटी, मतलब ये हमारे पास आर्टरियोल्स हैं, तो इनको ये जो पूरा नेटवर्क होगा जो कनेक्ट कर रहा है आर्टरियोल्स को वेन्यूल्स के साथ, इस नेटवर्क को हम क्या कहेंगे, capillaries. अब मेनली इसका क्या फंक्शन होता है? मेनली जो होता है ना वो एक्सचेंज ऑफ मटेरियल का काम परफॉर्म कर रहा होता है हमारे पास capillaries, क्योंकि यहाँ पे आके दोनों मिल रही होती हैं तो मटेरियल एक्सचेंज हो रहा होता है, न्यूट्रिएंट्स वगैरह की एक्सचेंज हो रहा होता है capillaries के लेवल पर। ओके, अब नेक्स्ट आ जाता है that is sinusoids. अब ये भी न्यू टर्म हो सकती है कि हमने ना पढ़ी हो पहले, sinusoids क्या होता है। Sinusoids are large irregular vascular spaces. Mainly ये क्या है, स्पेसिस है, कोई खाली जगह है जो कि लार्ज है और इरेगुलर, यानी कि कोई रेगुलर पैटर्न नहीं है, कोई रेगुलर शेप नहीं है। और वास्कुलर, वास्कुलर का मतलब ये कि ये कंटेन करती है vessels, यानी कि इसको कोई ना कोई ब्लड सप्लाई मिल रही है, कोई ना कोई वेसल इसके अंदर एंटर कर रही है, लेकिन स्पेस है जिसमें कि वेसल कोई ना कोई एंटर कर रही है, that is large but irregular, which are closely surrounded by parenchyma of organ. अब sinusoids जो होते हैं ना ये हमारे पास डिफरेंट ऑर्गन्स के अंदर प्रेजेंट होते हैं। वो कह रहे हैं पैरेन्काइमा क्या होता है? पैरेन्काइमा मेनली कहा जाता है फंक्शनल टिश्यूज को, फंक्शनल टिश्यूज ऑफ ऑर्गन। अब ऑर्गन कैसे मिलता है, बनता है, हमें पता है। सबसे पहले हमारे पास क्या होता है, सेल। सेल मिलके बनाते हैं टिश्यूज, टिश्यूज से then हमारे पास बनता है ऑर्गन। अब ऑर्गन के अंदर स्पेसेस हैं तो उसको कवर ऑब्वियसली किसने किया होगा, टिश्यूज़ के पैरेन्काइमा, यानी कि पैरेन्काइमा ने, यानी कि फंक्शनल टिश्यूज़ ने उसको सराउंड किया होता है। और अब ये एक बहुत इंपॉर्टेंट एम सी क्यू होता है कि ये कहाँ कहाँ पर प्रेजेंट होते हैं हमारे पास sinusoids. Sinusoids हमारे पास लीवर में, स्प्लीन में, बोन मैरो, जो हमारी बोन के अंदर मैरो प्रेजेंट होता है that is bone marrow, हमारा supra renal gland. Supra renal gland कौन से होते हैं, रीनल कहा जाता है वर्ड किडनी के लिए, सुप्रा मतलब अबव, हमारी किडनी के ऊपर कुछ ग्लैंड्स पड़े होते हैं उनके अंदर। उसके अलावा हमारा पैराथायरॉयड ग्लैंड के अंदर स्प्लीन, ये sinusoids जो है प्रेजेंट होते हैं। अगर आपको ये सारे नहीं भी आ जाते, मेनली आपको पता चाहिए लीवर एंड स्प्लीन में तो लाजमन हमारे पास sinusoids प्रेजेंट होते हैं। अब क्वेश्चन अराइज करते हैं कि sinusoids एक स्पेसिस है जस्ट, उसके ब्लड सप्लाई मिल रही है, वो क्या काम कर रही है, मतलब उसका क्या फंक्शन हो सकता है। मेनली जो होते हैं ना, कुछ sinusoids के अंदर स्पेशल टाइप ऑफ सेल्स होते हैं, कैम्फर सेल्स कह लो या इस तरह के सेल्स। अगर हम स्प्लीन की बात करें तो स्प्लीन के अंदर क्या है होता है, स्प्लीन को कहा जाता है ग्रेव यार्ड ऑफ आरबीसीज, क्योंकि इसके अंदर बहुत छोटी छोटी vessels होती हैं। जो ओल्ड आरबीसीज होते हैं जब इसकी vessels में से गुजरते हैं ना तो वो बहुत ही फ्रेजाइल हो जाते हैं, वो टूट जाते हैं। अब वो जो टूटे हैं ओल्ड आरबीसीज, उनकी ब्रेकडाउन या उनको जो है वो इनगल्फ कर लेते हैं स्पेशल टाइप ऑफ सेल जो कि sinusoids के अंदर प्रेजेंट होते हैं। तो यही भी एक इसका फंक्शन होता है। इस तरह कुछ एक्सचेंज के अंदर भी, ये हम जनरल फंक्शंस की बात करें कि एक्सचेंज के अंदर हेल्प कर रहे होते हैं। ये देखिए इस तरह अगर हमारे टॉक्सिक सब्सटेंसेस को भी आ, करके तो हमारी बॉडी को प्रिवेंट, डिफेंस में भी हमारे पास sinusoids का कुछ रोल प्ले हो रहा होता है।
Now the last one is anastomoses. Anastomoses कहा जाता है प्री कैपिलरी या post capillary communication between neighbouring vessels. हमारे हमें पता है Arteries जो होती हैं और वेन्यूल्स जो होते हैं, यानी कि आर्टरियोल्स और वेन्यूल्स मिलके क्या बना रहे होते हैं, हमारे पास कैपिलरी डिज़ाइन कर रहे होते हैं। ये है हमारे पास वेन्यूल्स और ये अगर हम बात करें हमारे पास है Arteries की फर्दर डिवीजन्स। तो ये Arteries और वेन्यूल्स ने मिलके हमारे पास कैपिलरी ने बन कैपिलरी बनती है। तो अब वो कह रहे हैं यह चाहे तो प्री कैपिलरी चाहे तो पोस्ट कैपिलरी, यानी कि प्री अगर अगर ये इस तरह बात की, ये स्टार्टिंग है और ये एंडिंग है, तो प्री कैपिलरी यानी कि इन आर्टरियोल्स का कनेक्शन अपनी किसी भी नेबरिंग वेसल, इधर कोई भी नेबरिंग वेसल पड़ी हुई है, मे बी वो वेन भी हो सकती है, मे बी वो आर्टरी भी हो सकती है। तो आर्टरियोल्स का या कैपिलरी के प्री कैपिलरी पार्ट का Arteries के साथ या Veins के साथ।
वेन्यूल्स है हमारे पास, तो इनका अपनी आर्टरी के साथ या कोई भी नेबरिंग वेसल पड़ी हुई है उसके साथ कम्युनिकेशन को कहेंगे anastomoses.